हेलो हेलो, आवाज आ रही है क्या मेरी? बताओ जरा एक बार। Am I audible and visible properly भाई? ऑल ओके भाई? चलो तो गाइस पहले हम बात करते हैं आज के पेपर की। आज तारीख कितनी है? 6 अक्टूबर 2021, mts शिफ्ट 1, ठीक है। तो mts शिफ्ट 1 6 अक्टूबर 2021 के पेपर की हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं और उसके बाद में बाकी चीजों के बारे में हम डिस्कस करेंगे एक एक करके सभी चीजों के बारे में कि पेपर आज का कैसा आया था, पहले यही देख लें। आवाज ठीक है ना, सब कुछ सही है? बिल्कुल सही है। तो गाइस पेपर का जो लेवल था, अगेन लेवल आज का जो लेवल था वो इजी से मॉडरेट था, easy to moderate, good attempt. अगर आप लगभग लगभग 71 से लेकर 74 तक अगर आपने इतना किया है तो ये आपका गुड अटेम्प्ट है, आपने अच्छा अटेम्प्ट किया है विद 90% एक्यूरेसी ना। जब भी हम बात करते हैं गुड अटेम्प्ट की, मान के चलना है कि 90% एक्यूरेसी है, तुक्का वाला सिस्टम नहीं है कि आप 100 में 100 करके आ गए। बचपन में होता था ना, अरे भैया हम सब कराए, पूरे एक भी क्वेश्चन नहीं छूटे, एक में डाउट था वो भी लगा दिए, तो डाउट वाला सिस्टम नहीं। इसके अलावा अगर आप जीएस की बात करें तो जीएस में अगर आपने 15 से 17 क्वेश्चन सही किए हैं तो ये आपने बहुत ही बढ़िया पेपर किया है, बहुत ही बढ़िया पेपर किया है अगर 15 से 17 क्वेश्चन सही किए, क्योंकि आज की जीएस थोड़ी सी ऊटपटांग टाइप की थी, लेकिन काम चलाओ भी थी, मतलब ऐसा नहीं कि आप नहीं कर सकते, ऐसा नहीं हो सकता, वैसा नहीं हो सकता, लाइक that.
बाकी सारे सब्जेक्ट के लिए ट्वेंटी प्लस, बाकी सारे सब्जेक्ट के लिए English twenty plus, math twenty plus, reasoning twenty plus. जिनकी मैथ खराब है वो रीजनिंग में पच्चीस तेईस कर लो, इंग्लिश में अठारह पंद्रह सोलह कर लो, है ना। क्योंकि जब आप पेपर देने जा रहे हो तो mts का पेपर, इसका मतलब ये नहीं कि बस सस्ता आएगा, मद्दा आएगा, <laughs> ये आसान आएगा, बस कहने को mts है। सरकार ने क्या रखा है कि ये ग्रुप डी की जॉब है, लेकिन पेपर आपसे उतना ही डिफिकल्ट लेंगे जितना ssc का लेंगे। तो इससे अच्छा मेहनत किसके लिए, ssc के लिए करो। लेकिन अगर ssc में नहीं हो पा रहा, बहुत सारे चरण होते हैं, ये चरण वो चरण, और mts का हर कोई पेपर बढ़ता भी नहीं है। नमस्ते भैया जितेंद्र, प्रियंका, गोविंद, आर एन राव, काफी सारे बच्चे लाइव हैं और सभी को नमस्कार, सभी को गुड इवनिंग। तो जो मैं कहना चाह रहा हूँ वो यही है कि हमें जीएस का पेपर कैसे आना है, कैसे करना है, और जीएस का लेवल भी आसान नहीं था। एक क्वेश्चन जो है इस तरीके का एक प्रश्न पूछा गया था, मैं वो आपको बता देता हूँ कि किस तरीके का प्रश्न पूछा गया था। एक क्वेश्चन इस तरीके से पूछा गया है कि जो है ये चीज़ किस भाग में है, संविधान के भाग है ना। एग्जाम्पल के तौर पे मान लो पूछ ले आपसे, बताइए मौलिक अधिकार किस भाग में, एग्जाम्पल के तौर पे इस तरीके का आसान सा क्वेश्चन था कि मौलिक अधिकार किस भाग में है। इसी तरीके एग्जैक्टली क्वेश्चन नहीं बता सकता, लेकिन आप समझ लो, समझ गए। एक क्वेश्चन पूछा था कि बताइए, थोड़ा घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछ रहा हूं मैं, कि हमारा संविधान बनकर कब तैयार हुआ था। तो अगर आपको ये डेट याद है तो आप क्वेश्चन को कर सकते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि बताइए मैकेनिकल एनर्जी किन किन चीज़ों का सम होता है। मतलब एग्जैक्टली ये क्वेश्चन नहीं है, क्वेश्चन कुछ और था, लेकिन अगर इसका आंसर पता है तो आप कर ले जाएंगे। तो क्वेश्चन कुछ अलग टाइप के थे, एक बुक भी पूछी थी, है ना। तो मतलब आप समझ में आ गया कि कितना डिफिकल्ट पेपर है, कितना आसान पेपर है। ये नॉर्मल पेपर था और इंग्लिश में भी वैसा ही है, इंग्लिश में भी वैसा ही है, सब कुछ वैसा ही है, ठीक है। देखो आशुतोष मिश्रा लिख रहे हैं, आशुतोष जी मौलिक अधिकार भाग तीन में है, भाग चार में नहीं है, ठीक है। और संविधान दिवस जो तुमने बताया वो सही बताया है, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ, वो भी <laughs> ईयर गलत बताया है। बुआ जी भी आ जाएंगी।
गुरु कह रहा है कि मेरा 27 तारीख को पेपर है। अरे कोई बात नहीं यार, तुम्हारा 27 बढ़िया करके आओगे तुम गुरु, एक नंबर टनाटन करके आओगे, टेंशन ना लो। लाइक सब लोग कर दें, जितने बच्चे हैं सब लोग लाइक कर दें एक बार। चलो भाई क्लास पेपर की शुरुआत करते हैं। तो mts में देखो अभी क्या है, जॉब लगना बहुत जरूरी है। Government job is very very necessary. आप 2 लाख कमाने लगो तब भी आप गांव में जाओगे तो पूछेगा तुमसे, ये नहीं पूछेगा तुम क्या काम करते हो, कितना पैसा कमाते हो, कहे लला तुम्हारी जॉब जो है सरकारी है कि प्राइवेट है, तुम कहोगे प्राइवेट, अरे तब तो बेकार है। <laughs> समझ रहे हो? तो अगर आप गांव वगैरह में जाओगे तो गवर्नमेंट जॉब इज लाइक कि सब कुछ, आपकी सैलरी कितनी है, आप क्या काम करते हो, कहाँ काम करते हो, गांव में जाते हो, देहात में जाते हो, कैसा वर्किंग प्रेशर, इससे कोई मतलब नहीं, सरकारी हो या प्राइवेट हो, बस यही मतलब है, है ना। अगर उन्हीं के सामने एक व्यक्ति 2 लाख रुपए कमा रहा होगा, एक बीस हजार, बीस हजार रुपए कमा रहा होगा, तो वो क्या है, 20,000 रुपए सही है, ये हमेशा मिलता रहेगा, नौकरी जा नहीं सकती इसकी। अब 2 लाख का क्या आज मिल रहा है कल नहीं मिल रहा, लाइक that. तो इस चीज को समझो, है ना। चलो स्टार्ट करते हैं क्लास को। तो गाइज आज की क्लास में भी ये क्वेश्चन एनटीपीसी से ही लिए गए हैं सारे क्वेश्चन। 1/3/2021 के क्वेश्चन है सारे। कब के हैं? एक, एक मार्च 2021, एनटीपीसी सीबीटी 1। गुरु कह रहे हैं सर पेपर सॉल्व करवाओ ना mts का। यार पेपर बताया तो मैंने, ssc ने नोटिस दिया है कि आप पेपर नहीं बता सकते, लेकिन मैं आपको ये बता रहा हूँ कि ये जो मैं पेपर बना रहा हूँ ना, जो पेपर मैं आपको करवा रहा हूँ, ये मान के चलो कि यही पेपर एग्जाम में पूछा जा रहा है, समझ रहे हो। अब इसको पढ़ाते पढ़ाते जो बीच बीच में मैं डिटेल बताऊंगा वो क्वेश्चन ही आया होगा, समझ में आई कि नहीं आई? तो क्वेश्चन तो हम नहीं बता सकते, लेकिन आपको पढ़ा सकते, तो मैं पढ़ा रहा हूँ, क्वेश्चन नहीं बता रहा हूँ। मैं बढ़िया हूँ नरेंद्र नौलखा जी। चलो, तो किसने की थी? कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी। यहाँ पे आंसर कौन सा हो जाएगा? ये वाला हो जाएगा। रक्त समूह की खोज किसने की थी? कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी। दिमित्री मेंडलीव को फादर ऑफ पीरियोडिक टेबल कहते हैं, फादर ऑफ पीरियोडिक टेबल कहते हैं। अब क्वेश्चन पूछा गया है, ध्यान देंगे सभी लोग, कि जब मेंडलीव ने पीरियोडिक टेबल बनाई तब कितने ज्ञात तत्व थे? तो 63 थे। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज की है। अब क्वेश्चन पूछा गया है कि पेनिसिलिन कहाँ से निकाला जाता है? तो कवक से निकाला जाता है, कवक से प्राप्त किया जाता है। आइजैक न्यूटन साहब को आप जानते ही हैं, न्यूटन ने डिस्पर्जन की खोज की थी, याद रखेंगे सभी लोग। क्वेश्चन नंबर 2, किसी जीव के केंद्रीय डीएनए के पूर्ण सेट को क्या कहा जाता है? पूर्ण सेट को क्या कहा जाता है? सेट का मतलब समझ रहे हो, सारे करेक्टर का सम, 24 करेक्टर हैं तो 24 जो क्रोमोसोम है उन सबका एक, एक कंप्लीट सेट। तो उसे क्या कहते हैं? कहते नहीं कि हमें पता करना है तो हमें इसका ये पता करना पड़ेगा कि कोई जीव कितने साल पहले रहा, उसकी संरचना क्या थी, ये पता करने के लिए पहले हमें उसका क्या पता करना पड़ेगा, क्रोमोसोम पता करना पड़ेगा। ऊतक तो हो नहीं सकता, हटा दो इसको, साइटोप्लाज्म भी हटा दो, या तो जीनोम होगा या क्रोमोसोम होगा। And the right answer will be genome. Genome क्या होता है? एक सीक्वेंस ऑफ डीएनए। डीएनए की एक सीक्वेंस है जो कंप्लीट किसी बॉडी पार्ट्स के बारे में, किसी व्यक्ति के बारे में, किसी स्पीसीज के बारे में कंप्लीट डिटेल देता है, दैट्स अ जीनोम। इनमें से किसे 2019 में वॉलमार्ट का मुख्य प्रौद्योगिकी अधिकारी बनाया, नियुक्त किया गया था? प्रौद्योगिकी अधिकारी, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, और उसी से बना है technical officer, chief CTO, chief technical officer. हर कंपनी का, जितने भी सॉफ्टवेयर कंपनी है या फिर ऑनलाइन कंपनी है, इंटरनेट बेस्ड कंपनी है, तो सभी में एक चीज कॉमन है कि उनका एक सीटीओ रहता है जो सबसे बड़ा कोडर होता है, कोडर का कोडर का कोडर, एकदम दादा टाइप का, उसे सब ज्ञान होता है। और वॉलमार्ट एक, समझ रहे हो, अमेरिकन बेस्ड कंपनी है, बहुत बड़ी कंपनी है वॉलमार्ट, जो बनाते मतलब जैसे भाई बाजार इसी तरीके का। तो वॉलमार्ट के जो चीफ टेक्निकल ऑफिसर है उनका नाम है सुरेश कुमार, है ना, इंडियन नाम है सुरेश कुमार। और ये जो सुरेश कुमार है वो दोस्तों, ये आईआईटी मद्रास से पढ़े हुए हैं, आईआईटी मद्रास से पढ़े हुए हैं। अब देखो पहले के जमाने के जितने आईआईटीएंस हैं, सत्या नडेला को ले लो आप, सॉरी सुंदर पिचाई को ले लो आप, बहुत बड़े बड़े जो, जो, जो आईआईटीएंस हैं खासकर कंप्यूटर साइंस में, वो एकदम टॉप मोस्ट पे पहुंच गए। अभी क्या बच्चे आईआईटी से निकल रहे हैं, उन्हें अपनी फील्ड में जाना ही नहीं है। उन्होंने सिविल से कर रखा तो सिविल में नहीं जाना, अगर उन्होंने कंप्यूटर साइंस से कर रखा तो कंप्यूटर साइंस में क्या करना है, आईएएस अधिकारी बनना। सब आईएएस अधिकारी, हमारे यहाँ यही सिस्टम है। एक ने कह दिया सब उसी भीड़ में चल दिए। भाई मेरे, अगर आप वॉलमार्ट, गूगल इसके सीईओ बन जाते हो तो आपकी सुरक्षा में कितने अधिकारी लगे होंगे ये भी तो सोचो। भेड़ चाले मत चलो। तो ये है Suresh Kumar, IIT Madras alumni, appointed the new CTO of Walmart. इस चीज का व्यापार से वही संबंध है जो भूमि का कृषि से होता है। कितना बढ़िया प्रश्न है। इस चीज का व्यापार से वही संबंध है जो भूमि का संबंध कृषि से होता है। देखो कृषि अगर होगी, सॉरी, अगर आपके पास भूमि है तो आप कृषि कर पाओगे।
अगर आपके पास में भूमि है, धीरज कुमार कह रहे हैं कि साउंड नहीं आ रहा है, क्या भैया साउंड नहीं आ रहा है क्या? एक बार मुझे बता दो, मेरा साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है, धीमा आ रहा है तो बता दो भाई, बस बता दो एक बार। साउंड तो सही आ रहा है भाई। भैया मेरे, मैंने क्या बोला ध्यान से तो सुनो। अगर आपके पास भूमि होगी तभी कृषि कर पाओगे, तो ऐसी कौन सी चीज होनी चाहिए तो आप व्यापार कर पाएंगे? तो व्यापार आप तभी कर पाएंगे जब आपके पास में पूंजी होगी। पूंजी नहीं है तो क्या व्यापार करोगे? जेब में नहीं है चवन्नी, चले ताजमहल खरीदने, समझ रहे हो? तो पहले चवन्नी लानी पड़ेगी, फिर ताजमहल के बारे में डिस्कस कर पाओगे। कभी कभी होते नहीं कुछ लोग <laughs> जो देखते बहुत है। क्वेश्चन नंबर पांच है, नवंबर 2018 में स्पेस एक्स के सीईओ एलन मस्क, ये सबसे अमीर इंसान हो गए हैं, हो गए थे बीच में, बिलेनियर हो गए हैं। और एलन मस्क कंपनी 2008 के राउंड में एकदम कोलैप्स होने वाली थी, मतलब 2014 के राउंड में एकदम खत्म होने वाली थी। कहा गया कि इस कंपनी का कोई फ्यूचर नहीं है। फिर एलन मस्क ने इतनी कंपनियां बना दी कि अब देखो टेस्ला भी घूम रही है। इसके big falcon rocket, B F R, big falcon rocket, एक बड़ा सा रॉकेट बनाया था उन्होंने, उसका नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो बिग फैल्कन रॉकेट एक ऐसा रॉकेट है रीयूजेबल है, मतलब एक बार जाइए छोड़ के आ जाएगा, वापस आ जाएगा। कितना बड़ी सिस्टम। अभी क्या होता है, रॉकेट जाता है, छोड़ता है, फिर स्पेस में गायब हो जाता है, घूमता रहता है। और सैटेलाइट इतनी ज्यादा हो गई हैं कि आपको हो सकता है कि अगर आप स्पेस में जाओ तो आपको पृथ्वी ना दिखाई दे, इतनी सैटेलाइट हो गई हैं। क्या नाम हो गया? Starship is the right answer. तो आप देखो ये ट्वीट है, ये किसका ट्वीट है? एलॉन मस्क का ट्वीट है। इन्होंने लिखा है कि भैया ये बी एफ आर का नाम बदल के स्टारशिप कर रहे हैं। Technically two parts, Starship is the spaceship upper stage and Super Heavy is the rocket booster needed to escape the Earth deep gravity well. ठीक है, तो ये इन्होंने जो है वो ट्वीट किया था। 1942 से 1944 के बीच में महात्मा गांधी और सरोजिनी नायडू को इनमें से किस स्थान पर कैद किया गया था? महात्मा गांधी से प्रश्न बहुत बनते हैं। महात्मा गांधी जी का जो है एक पत्रिकाएं पूछी जाती हैं, तो हिंदू स्वराज याद रखो, यंग इंडिया याद रखो, इंडियन ओपिनियन याद रखो, है ना। ये सभी की सभी क्या है, पत्रिकाएं हैं जो महात्मा गांधी से संबंधित हैं। महात्मा गांधी क्वेश्चन पूछा जाता है कि इन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस में सबसे पहले कब भाग लिया था? नाइनटीन ट्वेंटी, नाइनटीन जीरो वन, मतलब 1901 में भाग लिया था। महात्मा गांधी को सर, जो है चंपारण आने के लिए न्योता किसने दिया? राजकुमार शुक्ला ने दिया था। बनता है क्वेश्चन। और 1942 जब भारत छोड़ो आंदोलन हुआ तो अंग्रेजों ने ऑपरेशन जीरो आवर चलाया, सबको कैद कर दिया, सबको जो है जेल में ठूस दिया, ऑपरेशन जीरो आवर। और उसी में महात्मा गांधी और सरोजिनी नायडू को एक जगह पे कैद किया था। ये पैलेस था, इसका नाम क्या था? इसका नाम था आगा खां पैलेस। क्या नाम था? आगा खां पैलेस। अब आपको बताना है कि आगा खां पैलेस वर्तमान में किस राज्य में या किस स्थान पर स्थित है। आगा खां पैलेस वर्तमान में किस राज्य में या किस स्थान पर स्थित है? कमेंट करो फटाफट, देखते हैं सबसे पहला कमेंट किस व्यक्ति का आता है। द फर्स्ट कमेंट, तो ये पुणे महाराष्ट्र में, बिल्कुल सही है। ये जो है वो कहां पे? पुणे महाराष्ट्र में है। दिए गए चार शब्दों में से किसी तरह से संगत है, तीन किसी तरीके से सेम टू सेम है और एक असंगत है। असंगत का चयन करिए। Three of the four given words are in same way compatible and one is inconsistent. Select the inconsistent. AC 3 tier ticket first class, AC 2 tier. बढ़िया प्रश्न है ये, ये बहुत अच्छा प्रश्न है। AC 3 tier 2 tier first tier ticket is the right answer. ये क्या, ये सारी क्लास है, ट्रेन में अगर बुक करोगे ना तो ये सारी क्लास है कि कौन सी क्लास में आपको रिजर्वेशन लेना, लेने वाले हो। तो 3 टायर में, 2 टायर में, फर्स्ट टायर में, मतलब ये एसी की क्लास है। फिर स्लीपर आ जाता है, है ना, एसी फर्स्ट क्लास आता है पहले, फिर सेकंड टायर आता है, फिर 3। इसका मतलब क्या? इसका मतलब ये है कि एक जो वो होता है ना उसमें कितने लोग लेट सकते हैं, इसका मतलब ये है, है ना। 2 टायर में 2 लोग होंगे, फर्स्ट टायर में 1 लोग होगा, इस तरीके से है ये, है ना। तो ठीक है, इधर राइट आंसर। और जनरल बोगी है तो लेट नहीं सकते, आपको खड़े खड़े जाना है। हो सकता है खड़े होने की भी जगह ना मिले। एक ट्रेन आती है मुंबई से, अ, हेलो कोमल वर्मा, एक ट्रेन आती है मुंबई से जाती है बिहार की तरफ, शायद बिहार, एग्जैक्टली मुझे नाम नहीं याद है। एक बार मुझे पता नहीं कहाँ जाना था और उस ट्रेन में बैठ गया। भाई आप विश्वास नहीं करोगे, मुझे झूला बनाना पड़ गया। झूला पता समझ में आया? ट्रेन होती है तो ट्रेन में जैसे मान लो ऊपर की तरफ ये एक सीट है, सीट है और ऊपर की तरफ यहाँ पे एक लोहे का एंगल होता है। इसी तरह यहाँ पे सीट है, यहाँ पे भी लोहे का एंगल होता है। तो भाई मैंने चादर यहाँ पे बांधा, चादर चादर यहाँ पे बांधा, बीच में इस तरीके से झूला बनाया, क्योंकि जमीन पे तो पैर रखने की जगह नहीं थी, तो हवा में लटके हुए थे और कहीं धोखे से ये फट जाता तो समझ लीजिए, आप समझ रहे हो, नीचे गिरते हड्डी वड्डी टूट जाती। जाना था पता पड़े पुणे और पहुंच जाते अस्पताल बगल वाले किसी। ये सत्य घटना है, ये सच बता रहा हूं मैं आपको। अच्छा तुमको टीटी पकड़ लिया था। प्रधानमंत्री जन औषधि योजना किस मंत्र, और टीटी तो चढ़ता ही नहीं है यहाँ पे, ये जनरल बोगी में टीटी वीटी वाला सिस्टम ही नहीं है। बेचारा जाए तो चढ़ेगा तो कैसे चढ़ेगा, लोग खिड़की में बैठे रहते हैं, समझ रहे हो, और कुछ लोग बैठे रहते हैं खिड़की पर, फिर कुछ लोग जो खिड़की में बैठे हैं उनके कंधे पर चढ़े रहते हैं, और कुछ लोग ऊपर से ढूंढते रहते हैं। वो जाए घुसेगा कैसे, समस्या ये भी है। तो टीटी जाते ही नहीं है, छोड़ो यार क्या जाएं। प्रधानमंत्री जन औषधि योजना किस मंत्रालय के अंतर्गत आती है? देखो जन औषधि का मतलब समझ रहे हो, मेडिसिन बनाने के लिए है, मेडिसिन दवाइयां बनाने के लिए है, और दवाइयां जो है वो डेफिनेटली है कि केमिकल जो पार्ट है उसमें आ जाता है। तो रसायन और उर्वरक मंत्रालय है उसके अंतर्गत आता है। अब ये प्रधानमंत्री औषधि जो योजना है ये बहुत ही बढ़िया योजना है। कुछ योगी मोदी जी ने बहुत बढ़िया बढ़िया योजना भी डिलीवर की है, और इनमें सबसे बढ़िया योजना मुझे यही लगती है। अब इसमें क्या है, डीजे तुम्हारा कमेंट शो कर रहा है, टेंशन ना लो, समझ रहे हो, क्या हो सकता है कि तुम कुछ पता नहीं दिक्कत है। तो प्रधानमंत्री जन औषधि यो, यो योजना है वो किसके अंतर्गत आती है, इसके अंतर्गत आती है। इसमें सस्ती दवाइयां मिलती हैं, आप जाओगे जेनरिक दवा मिल जाएगी, डॉक्टर आपको 500 की दवा लिख के देगा, आप 200-300 में आपका काम चल जाएगा, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय शांति सैनिक दिवस 2019 की विषय वस्तु क्या है? आज एक लड़की बता रही थी कि सर 2000 जो है चौ चार का क्वेश्चन पूछा गया था कि ये तूफान आया था तो किस राज्य में आया था। तो करंट अफेयर वाले भैया समझ जाओ थोड़ा, अपना करंट अफेयर पे थोड़ा समय निकाल के इधर उधर भी पढ़ लो। मैं देखता हूँ डेली बच्चे करंट अफेयर ही पढ़ते रहते हैं, उन्हें अच्छा लगता है, मजा आता है। तो करंट अफेयर थोड़ा कम पढ़ें, बाकी सब्जेक्ट पे भी ध्यान दें, बहुत जरूरी है ये चीज। तो संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय शांति सैनिक विषय वस्तु 2019 की विषय वस्तु क्या है? नागरिकों की रक्षा, शांति की रक्षा, दुनिया भर में शांति बनाए रखना, सेवा और त्याग के 70 वर्ष, और दुनिया भर में शांति में निवेश करना। बताओ भाई क्या बनेगा आंसर?
So the ninth answer will be first, नागरिकों की रक्षा और शांति की रक्षा। This is the तो protecting the civilian, protecting the peace. 29 मई को international day of UN peace, peace keeper मनाया जाता है। भारत का गृह मंत्रालय इनमें से किसके लिए जिम्मेदार है? गृह मंत्रालय किसके लिए जिम्मेदार होगा? पर्यावरण की रक्षा करने जाएगा नहीं, क्योंकि उसके लिए पर्यावरण मंत्रालय है भाई, हर एक मंत्रालय है। खाद्य सुरक्षा करेगा नहीं, बाहर सुरक्षा करेगा नहीं, बाहर सुरक्षा तो विदेश मंत्रालय है इसके लिए। तो बचा क्या? अंतरिक्ष। तो वर्तमान में जो है गृह मंत्री कौन है? अमित शाह जी हैं, और भारत के पहले गृह मंत्री का नाम सरदार वल्लभ भाई पटेल साहब। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र ने 2019 को कौन सा वर्ष घोषित किया था? मतलब क्या चीज घोषित की थी 2019 को, किस वर्ष के रूप में मनाया था? ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। डीजे तुम्हारे कमेंट आने लगे हैं, तुम टेंशन ना लिया करो, कभी-कभी हो जाता है। क्या हो जाएगा भाई? तो international year of sustainable tourism and development, और क्या बनाया था इसने? अंतरराष्ट्रीय स्वदेशी भाषा दिवस। This is the right. किस देश को हराकर चीन ने सुदीरमन कप 2019 जीता था? किस देश को हराकर चीन ने सुदीरमन कप 2019 जीता था? फ्रांस को हराया, भारत को हराया, ऑस्ट्रेलिया को हराया, जापान को हराया। किस देश को हराया था भाई चीन ने? तो कुली बुआ आ गई हैं भाई, कह रही हैं और बच्चा लोग कैसन वाह, सब बढ़िया है कुली बुआ जी, नमस्कार। आप बताइए। चांदनी हेलो सर, जय महाकाल। जय महाकाल। चांदनी तुम्हारा पेपर कैसा हुआ? आज तुम्हारा पेपर था ना, कैसा हुआ बताओ, कितने अटेम्प्ट किए तुमने और जीएस में कितने किए? अरे चांदनी ये क्वेश्चन नहीं करा रहा हूं मैं, mts के क्वेश्चन नहीं करवा रहा हूं, ठीक है, ये एनटीपीसी से क्वेश्चन है। mts के क्वेश्चन करवाना अपराध है अभी, तो वो नहीं करवा रहा हूं, ठीक है।
जीतेश कुमार भैया राम राम, कैसे हो? तो इसने जापान को हराया था। जापान का पुराना नाम क्या है? जापान का प्राचीन नाम बता भाई, जापान का प्राचीन नाम क्या था? तो जापान का प्राचीन नाम था निप्पन, निप्पॉन, ठीक है। श्रीलंका का प्राचीन नाम क्या था? श्रीलंका का बताओ, तो पता होगा यार तुमको, इतना पढ़ाया है। अच्छा 65 किए सर, मेरा फास्ट ऑनलाइन एग्जाम था, अभी ट्रेन पे है। ओके ठीक है, बढ़िया किया, तब भी ठीक किया। क्या नाम है? सिलोन है, सिलोन है, ठीक है। निम्नलिखित में से किस देश ने सन 2019 में जलवायु आपातकाल की घोषणा की थी? तो देखो दो देश है। पहला तो पहला जो इसने आपातकाल की घोषणा की थी वो था यूनाइटेड किंगडम, लेकिन जो दूसरा देश था जिसने घोषणा की थी वो यूनाइटेड किंगडम नहीं है। तो आपको यूनाइटेड किंगडम भूल जाना है, आपको दूसरे देश का नाम बताना हो। और क्यों किया था आपातकाल की घोषणा, क्यों की थी जलवायु, इतनी गर्मी पड़ने लगी। अब जितने भी यूरोपियन कंट्री सब ठंडी वाली कंट्री है, मतलब समझ रहे हो, इतनी ठंडी कंट्री एसी की जरूरत ही नहीं है उनके यहाँ, एसी बिकता ही नहीं है। अचानक से गर्मी बढ़ने लगी, और जब अचानक से गर्मी बढ़ने लगी, एसी तो कभी खरीदे नहीं किसी ने, अब क्या रहे क्या, सब जो है वो घूम रहे हैं रोड पर बिना कपड़ों के। तो that's the reason कि उन्होंने आपातकाल घोषणा कर दी थी। बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ी थी यूरोपियन कंट्रीज में पिछले साल, और इसमें दो कंट्रीज ने खासकर इसकी घोषणा की थी, और एक था यूनाइटेड किंगडम, दूसरा देश था आयरलैंड। बहुत ज़्यादा टेम्परेचर यहाँ पर हो गया। अच्छा, मैं बुलेट ट्रेन से गुजरात आ सकता हूँ? बिल्कुल सही है, बुलेट ट्रेन से बिल्कुल आ सकता हूँ। बस क्या है ना कि वो टिकट बहुत महँगा है बुलेट ट्रेन का, तो हम कर नहीं पा रहे हैं बुक, यही दिक्कत है। संगीत नाटक अकादमी के पहले अध्यक्ष कौन थे? Difficult question. और जीएस में ऐसा है कुछ भी पूछ लो भाई, कुछ भी मतलब कुछ भी, ऐसे ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछे जा सकते हैं जो तुम्हारे ऊपर से चले जाएँ।
रानी कह रही कि कोई बता दो कि इस आ, कि इस ऐप से कैसे जुड़ूं प्लीज। रानी क्या लिख रही हो, मैं समझ नहीं पा रहा हूं आपको। वहां पे सब्सक्राइब होगा ना, वहां पे सब्सक्राइब होगा, सब्सक्राइब दबा दो। सब्सक्राइब तो की रखा है तभी आपका कमेंट आ रहा है। चलो, तो संगीत अकादमी के पहले अध्यक्ष का नाम था पीवी राजन मन्नार। एलिमिनेट कर लोगे तब भी आंसर बन जाएगा, राजेंद्र प्रसाद हो नहीं सकते, ठीक है। संस्कृति मंत्रालय के अनुसार भारत के शास्त्रीय नृत्यों की कितनी शैलियां मौजूद हैं? देखो यार अभी नई वाली जोड़ के बताना, सत्री हो गई है ना असम, असम में एक नया क्लासिकल डांस ऐड कर दिया गया जिसका नाम है सत्रिय, उसको जोड़ के बताना, पुराना वाला छोड़ दो, पुराना वाले में एक जोड़ देना, तो जितनी पहले संख्या थी उसमें एक जोड़ के बताना, आंसर सही आएगा। बताओ क्या आंसर बनेगा भाई? तो पहली जो कुल संख्या थी शास्त्रीय नृत्यों की वो थी आठ, और एक और जुड़ गया सत्रिय, हो गई नौ, तो टोटल कितने हो गए? नौ। This is the right answer. कौन कौन से हैं? भारतनाट्यम है, कथक है, कुचिपुड़ी है, ओडिसी है, कथकली है, सत्री है, मणिपुरी है, मोहिनीअट्टम है, और एक और इसमें मिस हो रहा है, वो इसमें नहीं है, वो भी है। नौ है टोटल। दिए गए चार खेलों में से किसी तरह से संगत है और एक असंगत है, असंगत का चयन करिए। क्या आंसर बनेगा? यार बहुत ही आसान है ये तो। जूडो कितने लोग खेलते हैं? तो दो लोगों के बीच में डुअल होता है, ये भी। मुक्केबाजी भी डुअल होता है, रेसलिंग भी डुअल होता है, लेकिन हॉकी तो डुअल नहीं होता, ग्यारह ग्यारह लोगों की टीम है, समझ रहे? तो हॉकी एक ऐसा गेम है जिसमें ग्यारह लोग खेलते हैं और बाकी सभी में डुअल डुअल चलता है। Right answer will be second. समझ गए? आराम हराम है का नारा किसने दिया? आराम हराम है, बताओ भाई किसने नारा दिया था? कुली बुआ कह रही कि सर आप हैंडसम। <laughs> धन्यवाद कुली बुआ, आप बुआ हैं तो क्या ही कह सकते हैं, है ना।
क्या बनेगा आंसर? नेहरू जी, चाचा नेहरू। दयानंद सरस्वती वेदों की ओर लौटो। सुभाष चंद्र बोस दिल्ली चलो का नारा दिया था और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। ये थोड़े जोशीले थे और जोशीले होने के साथ साथ में इनका कहना था कि भाई कांग्रेस अंग्रेजों से लड़ना है तो एकदम अगर वो हथियार लेके आए तो हम भी हथियार लेके जाएंगे, अगर वो कहेंगे कि देखो भैया हमको लड़ाई नहीं करनी तो हम नहीं करेंगे, लेकिन अगर वो कहेंगे हम लड़ना चाहते तो हम लड़ेंगे। तो सुभाष चंद्र बोस कुछ ऐसे थे। गांधी जी, गांधी जी कहते, शुरुआत में वो कहते रहे कि देखिए अहिंसा नहीं करनी चाहिए, अहिंसा नहीं करनी चाहिए, लेकिन उनको लगा यार दो बीस साल हो गए कहते कहते ये अंग्रेज सुन ही नहीं रहे हमारी बात। तो गांधी जी आ गए अब एकदम फॉर्म में, सुभाष चंद्र बोस जी की आत्मा घुस गई, समझ रहे हो। तो गांधी जी नारा दिया, करो या मरो, करो या फिर मरो। तो सोचिए आप, जब गांधी जी जी में जोश आ गया तो बाकी लोगों की बात ही समझ होगी। तो उन्नीस सौ बयालीस में नारा दिया और देश आजाद हो गया। भगत सिंह, भगत सिंह थोड़ा एक्स्ट्रा, मतलब इन दो, इन सभी लोगों से ऊपर चले गए। उन्होंने कहा देखो हम दूसरे का वेट करते हैं नहीं, है ना, आप आजादी की लड़ाई में लड़ रहे हो या नहीं लड़ रहे हो, लेकिन हम तो जा रहे हैं। और देखो वो देखो अंग्रेज मार के गया, अभी रुको हम जाते हैं, इसके घर जाते हैं। घर पहुंच गए और ठोक पीट के आ गए। तो क्या हुआ, मुकदमा हुआ, इनकी कहीं बात नहीं सुन रहे हैं। तो उन्होंने कहा अच्छा तुम बात नहीं सुन रहे, रुको, बॉम्ब लेके आए और असेंबली में डाल दिया। तो ये थोड़ा और ऊपर लेवल के। सतवीं पैरेलल किन दो देशों के बीच की सीमा है? सतवीं पैरेलल किन दो देशों के बीच की सीमा है? उत्तरी वियतनाम, दक्षिणी Vietnam, Germany, France, Brazil, Chile और यूएसए और कनाडा। पैरेलल लाइन है दोनों के बीच की, कौन से देश हैं? देखो रावत आर्या, देखो कहानी सुन के उसको जोश आ गया। अभी लिख रहा है सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में। बहुत बढ़िया, ऐसे ही होना चाहिए। और अभी कुत्ता निकल आए घर से बाहर, फिर देखो तुम सारी तमन्ना भाग जाएगी। <laughs> उत्तरी वियतनाम और दक्षिणी Vietnam, this is the right. तो आप देख सकते हैं कि ये साउथ वियतनाम है और ये नॉर्थ वियतनाम है। इसके बीच की जो लाइन है ये इलेवेंथ पैरेलल है, जिन दोनों को अलग अलग करती है। टिटिकम एक्टिवम, Triticum aestivum is the scientific name of which of the following? Monkey, mango, man और wheat. Man तो पता होमोसेपियंस हो गया, मैंगो भी पता है, मैंगीफेरा इंडिका हो गया। ये भैया तो बंदर का नाम होगा या फिर वीट का नाम होगा, इन्हीं दोनों का होगा। लेकिन देखो पहले से उसने लिखा है ट्रिटिकम, तो आपको पता है ना ट्रिटिकम जो है एक तरह की स्पीसीज है जो कि अनाज की उसमें आती है, तो अनाज में गेहूं आता है यहाँ पे। ये आंसर मंकी का साइंटिफिक नेम क्या है? तो मंकी का मंकी का साइंटिफिक नेम है सिमीफोम्स कैट रिहिनी, बहुत ही तगड़ा नाम है, सिमी सिमीफोम्स कैट रिहिनी। एक भाई साहब बहुत कुछ देर पहले की बात है, ये कहीं के बहुत बड़े अधिकारी रहे और वो ये बोले कि भाई देखो हमने कहीं देखा नहीं किसी जानवर को, किसी बंदर को मनुष्य बनते हुए। अब इनको ये नहीं पता है कि बंदर से मनुष्य नहीं बना है, बंदर की एक प्रजाति है, उस प्रजाति का नाम पहले होमोसेपियंस था, जो वर्तमान में आ, क्या कहते हैं चिंपैंजी से मैच करता है, समझ रहे हो। तो बंदर कभी मनुष्य नहीं बना है, वो बंदर की बहुत सारी प्रजातियां होती हैं, उसी प्रजाति में एक प्रजाति होमोसेपियंस भी रही थी और इसकी नियरेस्ट जो प्रजाति है वो नीदरलैंडियंस है। तो बंदर ऐसा नहीं कि अब बैठा हुआ है और पेड़ पे बैठा हुआ है अचानक से राधे श्याम बन के आ गया, अरे भाई साहब हम ही हैं जो है अभी बंदर पे लटके हुए थे, यहाँ पे हम बन गए, अब हमारा आधार कार्ड बनवाओ, ऐसा पॉसिबल नहीं है। लाखों अरबों साल तक प्रोसेस चला, उसके बाद में जो है वो बंदर मनुष्य में कन्वर्ट हुआ है, समझ गए। गोवा का राज्यत्व दिवस मतलब स्टेटहुड डे, मतलब जब इसका फॉर्मेशन हुआ, आजाद हुआ नहीं, फॉर्मेशन हुआ। आजाद तो ये 1961 में हुआ था, ऑपरेशन चलाया गया था, विजय ऑपरेशन चलाया गया था, तो उस ऑपरेशन के द्वारा राम मनोहर लोहिया का बड़ा रोल था इसमें, और इसे आजाद कराया गया पुर्तगालियों से 1961 में। लेकिन वो एक राज्य के रूप में कब बना, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो कब मनाया जाता है, प्रतिवर्ष की स्थिति को मनाया जाता है? 30 जून, 15 मई, 15 15 जून। बताओ आंसर क्या बनेगा? 30 जून, 30 मई, 15 मई, 15 जून। तो the answer will be thirtieth May. बिल्कुल सही दे रहे थे आप लोग आंसर। तो 30 मई को, 30 मई 1987 को ये बना था, ऑफिशियली डिक्लेयर किया गया था, twenty fifth state of then prime minister 1987 के, और इसको एक राज्य बनाया गया। छोटा सा है लेकिन गोवा एक बहुत ही बढ़िया जगह है। और अच्छी चीज़ ये है कि उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, इन क्षेत्रों के रहने वाले लोग जब गोवा में जाते तो उन्हें लगता है कि विदेशों में आ गए, क्योंकि गोवा का जो कल्चर है वो कंप्लीटली डिफरेंट है इंडिया से, कंप्लीटली डिफरेंट है। तो गोवा बहुत ही बढ़िया जगह है, थोड़ी सी महंगी है लेकिन बहुत ही अच्छी जगह है। तो कभी भविष्य में मौका मिले जब आपकी नौकरी वोकरी लग जाए, अभी मत चले जाना, समझ में आया? तो जब नौकरी लग जाए तो जाना, घूमना, बढ़िया जगह है, बीच बीच काफ़ी सारे हैं, देखने को मिलेगा आपको। स्पीड का संबंध ओडोमीटर से है तो दाब, दाब का संबंध किससे होगा? बैरोमीटर से होगा। थर्मामीटर टेम्परेचर मापता है, हाइड्रोमीटर आर्द्रता मापता है, और ए मीटर यहाँ पे ए है, ये करंट मापता है। गुरुद्वारा पंजा साहिब कहाँ पर स्थित है? तो गुरुद्वारा पंजा साहिब कहाँ पर स्थित है? पंजा साहिब क्या है कि पंजा बना हुआ है, पत्थर पर पंजा बना हुआ है और उसी को जो है उसी को लेकर एक गुरुद्वारा, गुरुद्वारा बनाया गया है। अब ये जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो एक बेसिक लॉजिक लगा लो यार, पंजाब के आसपास ही होगा कोई। अब पंजाब के आसपास कनाडा तो हो नहीं जाएगा, तो कनाडा कोई रिलेशन ही नहीं है। ऐसा तो है नहीं कि कोई धर्मगुरु जो सिख धर्मगुरु थे वो कनाडा गए थे, कनाडा जाने का चलन तब नहीं था, अभी बहुत है, हटा दो इसको। अब श्रीलंका भी नहीं हो सकता, श्रीलंका मतलब समझ रहा हो कंप्लीटली हिंदू क्षेत्र हो जाएगा वहां पे, तो ये भी नहीं हो सकता, सही भी हटा दो। पाकिस्तान हो सकता है, इंडिया हो सकता है, राइट आंसर पाकिस्तान। एलिमिनेट कर लोगे तो आंसर बन जाएगा पाकिस्तान में एक जगह है जिसका नाम है हसन अब्दाल, यहां पर है ये। सिकंदर और पोरस के बीच में इनमें से किस नदी के किनारे युद्ध लड़ा गया? हाइडापीस का युद्ध हुआ था, आपको पता है, और इसमें जो है काफी समय तक ये युद्ध लड़ा जा, लड़ा गया, काफी समय तक युद्ध होता रहा। फिर एक तरीके से हार भी गए थे, लेकिन पोरस हार, पोरस जो है वो हार भी गया था, लेकिन सिकंदर उसके वीरता से बहुत प्रभावित हुआ और उसे अपना जो, जो क्षेत्र था उसे लौटा दिया और वापस चला गया। शादी वादी भी कर ली थी कुछ। किस नदी के किनारे हुआ था? तो झेलम नदी के किनारे हुआ था। Jhelum is the right answer, Jhelum will be the right answer. तो झेलम नदी के किनारे युद्ध हुआ था। अंडमान निकोबार द्वीप समूह का उच्चतम बिंदु क्या है? कितनी बार मैंने बताया, अंडमान निकोबार बैरल आइलैंड याद कर लो। अंडमान निकोबार 300 से ज्यादा छोटे छोटे आइलैंड से मिलकर बना हुआ है। अंडमान निकोबार में सेलुलर जेल भी है, जिसे काला पानी की सजा कहते हैं। काला पानी की सजा से याद आ लो, याद कर लो कि वी डी सावरकर साहब को काला, काला पानी की सजा हुई थी, और उन्होंने एक किताब भी लिखी, उस किताब का नाम है अठारह सौ सत्तावन क्रांति, भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम, है ना। ये किताब मोस्ट ऑथेंटिक किताब माना जाता है जो अठारह सौ सत्तावन क्रांति के बारे में कुछ बातें कहता है, कुछ चीजें कहता है। और बी डी सावरकर के साथ, बी डी सावरकर पर कोई आरोप भी लगते हैं कि उन्होंने कहा जो अंग्रेजों से माफी मांग ली थी इस सब चीजों को लेकर। तो आंसर क्या हो जाएगा? अंडमान निकोबार द्वीप समूह का उच्चतम बिंदु क्या है? Saddle Peak, this is the right.
अल्फा अमाइलेज नामक एंजाइम मानव शरीर में कहां पर मौजूद होता है? अल्फा अमाइलेज से ही याद कर लो यार, अल्फा पे मत जाओ। अगर इस क्वेश्चन में केवल अमाइलेज लिखा होता तो तुम्हें बिल्कुल समस्या नहीं होती, तुम तो सीधे सीधे लगा देते कि हाँ भाई ये सही है। बोलो मैं सही कह रहा हूं? अगर इस क्वेश्चन में केवल अमाइलेज लिखा होता तो तुम्हें कोई दिक्कत नहीं थी। तो ऐसी सोचो कि अमाइलेज ही लिखा है। अब हमारे मुंह में दो तरीके के एंजाइम निकलते हैं, एक का नाम है टाइलिन, एक का नाम है अमाइलेज। टाइलिन अमाइलेज, तो डेफिनेटली क्या हो जाएगा, माउथ हो जाएगा। अब दांतों से कोई एंजाइम निकलता है नहीं, त्वचा से निकलता है नहीं, बालों से निकलता है नहीं, लार will be the right answer, saliva. तो ये क्वेश्चन थोड़ा समझ रहे हो, ये क्वेश्चन नॉलेज का नहीं है, तर्क का है। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय संविधान इकसठवें संविधान से संशोधन, सॉरी, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय संविधान के इकसठवें संशोधन से संबंधित है? 61 अमेंडमेंट। 22 का आंसर क्या होगा? 22 का आंसर बी बता रहे बच्चे। हम्म, आ जाओ। चुनाव के मतदान की आयु का को कम किया जाना, पहले 21 वर्ष थी, फिर घटा के 18 वर्ष कर दी गई। भारतीय संगठन का आदर्श वाक्य शक्ति की उत्पत्ति विज्ञान में है, ये किसका है? शक्ति की उत्पत्ति विज्ञान में है, तो कोई ऐसा संगठन रहेगा जो विज्ञान से संबंधित है, है ना भैया? ऐसा ऐसा ही बनेगा कि कोई ना कोई विज्ञान से संबंधित है।
क्या आंसर बनेगा? DRDO is the right answer. तो डीआरडीओ क्या है? शक्ति भी प्रदर्शित करता है, विज्ञान भी प्रदर्शित करता है, डिफेंस में रिसर्च। और इसका जो आदर्श वाक्य है वो क्या है? बलस्य मूलम विज्ञानम। मतलब बलस्य मूलम विज्ञानम का मतलब है कि जो बल है उसका मूल विज्ञान है, विज्ञान से ही ताकत है, विज्ञान से ही शक्ति है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो विज्ञान के सहारे चलोगे तो शक्ति प्रदर्शित करोगे, और अगर आप तो ये डीआरडीओ का लोगो है। डियागो गार्सिया किस द्वीप समूह से संबंधित? हिंद महासागर के नीचे की तरफ है ये, जैसे भारत का क्षेत्र है और ये किनारे की तरफ यहाँ पे जो है वो डियागो गार्सिया द्वीप है, और बहुत सारे द्वीपों का समूह में आता है डियागो गार्सिया। बताइए जरा क्या आंसर बनेगा इसका? डियागो गार्सिया। प्रणाम भाई नमिता जी, कोई बात नहीं, it's okay. Question number 29, 29 का आंसर आ रहा है बी, बोनापार्ट, गलत है। Chagos is the right answer. तो डियागो गार्सिया जो द्वीप समूह है वो चागोस द्वीप समूह के अंतर्गत आता है। और चागोस द्वीप समूह कहां पर है? ये देखो, ये इंडिया है, ये श्रीलंका है, ये मालदीव के द्वीप समूह है। यहां पे जाने के लिए भी आपको पासपोर्ट लेना पड़ेगा और नीचे जो है वो चागो आर्किपेलागो है। सबसे ज्यादा अगर कोई विजिटिंग द्वीप समूह है तो वो है मालदीव वाले। जब भी कोई दिक्कत होती है तो जितने एक्टर एक्ट्रेस हैं सब चले जाते हैं मालदीव में घूमने, क्योंकि ये बहुत महंगा है। ये एक दिन का खर्चा ही लगभग चार पांच लाख रुपए है। अगर आपने पूरा आइलैंड बुक कर रखा है तो चार पांच लाख रुपए जो है आपका खर्च हो जाएगा, समझ गए। क्वेश्चन नंबर 30, प्रवाल, प्रवाल मतलब कोरल्स नामक फाइलम के एंथोजोआ वर्ग के अंतर्गत मौजूद समुद्री अकशेरुकी जीव होते हैं। Corals are the marine, uh, marine, uh, uh, avertebrate organism under the Anthozoa class of phylum called Arthropoda, Nematoda, Mollusca और निडारिया। हाँ भैया, चार पांच लाख कोई बहुत बड़ी बात थोड़ी है, चार पांच लाख तो बहुत ही कम है। लोग करोड़ों करोड़ों रुपए खर्च करके जाते हैं घूमने फिरने, तो चार पांच लाख में।
तो Cnidaria will be the right answer, this will be the right answer. Arthropoda, Nematoda, Mollusca और Cnidaria, Cnidaria will be the right answer. तो इसमें जो कोरल तरीके से आ जाता है, member of phylum Cnidaria, class Anthozoa, related to the sea anemones, most coral are colonial, few are soft. ये आप देख रहे हो, ये सारे के सारे निडेरिया में आ जाते हैं। भारत के इनमें से कौन सा प्राचीनतम समाचार पत्र अभी भी संचालित है? सबसे पहला समाचार पत्र भारत का है बंगाल गजट, जेम्स हिक्की द्वारा शुरू किया गया था। और फिर दूसरा हिंदी का जो न्यूज समाचार पत्र है जो सबसे पहले शुरू किया गया था वो उसका नाम था उद्दंड मार्तंड। उद्दंड मार्तंड एक जुगल किशोर हैं, उनके द्वारा शुरू किया गया था। फिर समाचार दर्पण और अमृता बाजार पत्रिका या फिर बॉम्बे समाचार, इन तीनों में बॉम्बे समाचार आज भी चल रहा है, बाकी सारे बंद हो चुके हैं। तो बॉम्बे समाचार is the right answer. COBOL जो है वो पीढ़ी की प्रोग्रामिंग भाषाओं का एक उदाहरण है। कौन सी पीढ़ी की भाषा है COBOL? First generation, second generation, आपको पता है ना, कंप्यूटर लैंग्वेज में आता है ये। क्या आंसर बनेगा? सुनील अहरवार कह रहे हैं कि first is the right answer. चौथी, अच्छा भाई, दूसरी, तीसरी इज द राइट आंसर। ये तीसरी में आता है, चौथी में नहीं आता। निम्नलिखित में से कौन सी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में अलाइनमेंट की एक वैध श्रेणी नहीं है? अलाइन कैसे कर सकते हो आप वर्ड को? जैसे मान लो ये ए लिखा हुआ है, तो इसको अलाइन करेंगे तो ये ऐसे हो जाएगा, तो ये तो हो गया राइट की तरफ हो गया, ऐसे करेंगे तो ऐसे हो जाएगा, ये लेफ्ट की तरफ हो गया। जस्टिफाई करेंगे तो भी एक तरीके का है, लेकिन वर्टिकल नहीं होता है इसमें, ये वाला नहीं आता है। जस्टिफाई भी आ जाता है लेकिन ये वाला नहीं आता, तीसरा वाला। भारतीय निर्वाचन आयोग के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? Which of the following statement is true regarding the Election Commission of India? इसका गठन हर पांच वर्ष में किया जाता है, इसका गठन हर छह वर्ष में किया जाता है, यह एक स्थायी संवैधानिक निकाय है, इसका गठन हर चार वर्ष में किया जाता है। It is formed every four year.
एक मिनट रुकना दोस्तों, तीसरा आंसर सही है। It is a permanent constitutional body. निर्वाचन आयोग का आर्टिकल 324 है। निर्वाचन आयुक्त तीन होते हैं। 1989 के पहले निर्वाचन आयोग की संख्या एक हुआ करती थी। पहले निर्वाचन आयुक्त का नाम क्या है? सुकुमार सेन है। और वर्तमान में निर्वाचन आयुक्त का नाम क्या है? सुशील चंद्रा। बात खत्म हो गई, आगे चलो। सभी जानवर इच्छा से पलायन नहीं करते, not all animal migrate by choice. नमक अभियान किसके द्वारा शुरू किया गया? ये बात सही है। हम लोग क्या करते जा रहे हैं, हम लोग जो है लगातार अपने अपना विस्थापन करते जा रहे हैं। हम शहरों में रहते हैं, जब फिर शहरों में भीड़ बढ़ती जाती है तो फिर शहर को बड़ा करते हैं। फिर जहां पर कभी तेंदुआ रहता था वहां पे घर बना लेते हैं, है कि नहीं है? फिर कभी कभी तेंदुआ घर में आ जाता तो कहते हैं अरे ये तेंदुआ देखो मेरे घर में घुस आया। भैया वो तुम्हारे घर में नहीं घुस आया, तुम उसके घर में घुस आए हो। और फिर बढ़ते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं, वो जानवर बेचारे भागते जाते हैं। कभी कभी ऐसा भी होता है कि गांव के अंदर घूम रहे हैं, तेंदुआ बेंदुआ घूम रहे हैं, क्योंकि आप लगातार जंगलों को काटते जा रहे हैं। तो ये जो है एक संस्था है जिसका नाम है डब्ल्यू सी सी बी। क्या नाम है? डब्ल्यू सी सी बी। ये संस्था ने ये एक तरीके का लॉन्च किया था। इसका फुल फॉर्म है wild life crime control bureau. क्या नाम है इसका? Wild life crime control bureau. इसी ने इसे लॉन्च किया था, ठीक है। चलो, निम्नलिखित में से किस वेद में रोगों के उपचार के बारे में वर्णन किया गया? तो चार वेद हैं, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद, चार वेद हैं। सबसे पुराना कौन सा है? ऋग्वेद है। और सभी में अलग अलग बातें कही गई हैं। सामवेद संगीत को लेकर है, ऋग्वेद जो है वो पूरे सबसे पुराना यही है, है ना। और इससे पूछ रहा है कि वेदों के उपचार, रोगों के उपचार को लेकर कौन सा वेद है? तो कर्म कांड, जादू टूना, टुकटा टूटका, ये सारा का सारा तो यजुर्वेद में है।
गोलू बाबू कह रहे हैं कि सर यूपी में तेंदुआ अब ज्यादा रहेंगे, योगी जी ने नई पॉलिसी लेके आए हैं। बिल्कुल सही कह रहे हैं, ऐसी पॉलिसी लानी चाहिए, समझ रहा हूं। अभी मनुष्य को थोड़ा डर लगेगा। तो टोना टुटका सारा Atharvaveda will be the right answer. Medicine जो है वो सारी की सारी किसमें, अथर्ववेद में है। इनमें से, इनमें से कौन भारत में निर्मित को गुणवत्ता का लेवल बनाने के लिए कर रहा था? देखो मेक इन इंडिया के अंतर्गत बहुत सारे प्रोडक्ट बनाए जाते हैं। तो क्वेश्चन इसमें यह पूछा जा रहा है कि जो मेक इन इंडिया, भैया कुली बुआ तुम्हारे बारे में बहुत कुछ पूछ रही है <laughs> गोलू बाबू, इन्हें अपना, इन्हें अपना बायोडाटा भेज दो तुम, ठीक है। तो जो company make in India initiative के तहत भारत में बहुत सारी चीजें पूछ, बहुत सारी चीजें बनाता है, उन प्रोडक्ट्स को लेवल करने का, उनकी क्वालिटी को लेवल करने के लिए एक संस्था बनाई गई है। उस संस्था का नाम क्या है? उस संस्था का नाम इंडिया ब्रांड इक्विटी फाउंडेशन है, अन्नमूर्ता फाउंडेशन है, दिया फाउंडेशन है या नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन। अभिनव सुरेश कह रहे हैं स्किप करेंगे इसको। India brand equity foundation is the right answer. India brand equity foundation will be the right answer. Bharat के कितने राज्यों की सीमाएँ नेपाल से जुड़ी हुई हैं? How many state in India have bordered with Nepal? How many state in India have bordered with Nepal? तीन, चार, पांच या फिर छह। राज्य का नाम भी लिख दो यार, तुम्हें तो राज्य भी पता है। उत्तर प्रदेश नेपाल से जुड़े हैं, उत्तर प्रदेश हो गया, बिहार हो गया, और कौन सा है? थर्टी नाइन में पांच राज्य। कितने राज्य हैं टोटल? पांच। ठीक है, इसके बाद क्या हो गया? उत्तराखंड हो गया। तो उत्तर प्रदेश, बिहार, उत्तराखंड। अब उधर की तरफ जाओ, बंगाल का भी क्षेत्र थोड़ा सा जुड़ता है, थोड़ा सा टच कर जाता है, पश्चिम बंगाल और सिक्किम।
तो ये देखो उत्तराखंड हो गया, ये उत्तर प्रदेश हो गया, ये बिहार हो गया, ये वेस्ट बंगाल भी थोड़ा सा टच करता है, बहुत ज्यादा नहीं, और सिक्किम। 1931 में मुंबई से कराची के लिए अकेले उड़ान भरने वाले पहले व्यक्ति का नाम बताइए। अकेले उड़ान भरने वाले भारत के, देखो हमारे देश में कुछ ऐसे इंडस्ट्रियलिस्ट हैं ना जो हमेशा से बढ़िया रहे, इन्होंने देश से जितना लिया उससे ज्यादा देश को दिया। और कुछ ऐसे हैं जिन्होंने देश को चवन्नी दी और देश को पूरा लूट लिया, और कुछ तो देश से छोड़ के ही भाग गए। तो अलग-अलग टाइप की प्रजातियां हैं देश में। 1931 में एक व्यक्ति हैं जिन्होंने स्टील का जो है फाउंडेशन रखा भारत में, भारत में एयर इंडिया दिया, उसके बाद में अभी एयर इंडिया तो बिक गया, पहले वो एयरलाइन अलग हुआ करती थी, और उनका नाम था जेआरडी टाटा। क्या नाम है? जेआरडी टाटा। तो जेआरडी टाटा ही वो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं जो सबसे पहले 1931 में अकेले उड़ान भरकर कराची पहुंचते हैं। ठीक है, ओके, इकतीस इकतालीस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन लास्ट है इस क्लास का। मामलुक वंश का तीसरा शासक कौन था? 90% बच्चे गलत आंसर देंगे, मैं बता रहा हूं आपको, 90% बच्चे इसका आंसर गलत देंगे। नीरव मोदी, विजय माल्या, इन लोगों ने क्या दिया देश को? बस लेके लूट के भाग गए। ऐसे ही लोग हैं देश में, बहुत सारे लोग ऐसे हैं। अभी या तो पेंडोरा है ना, अभी एक नया लीक हुआ है, पेंडोर, पेंडोरा कुछ करके आ रहा है लीक, पेंडोरा लीक आ रहा है, पेंडोरा बॉक्स लीक, तो उसमें भी एक नए नए लोगों का नाम आ रहा है, सचिन तेंदुलकर का नाम आ रहा है, देख रहे हो देश के लोगों ने कितना सम्मान दिया है। मतलब बचपन में जब मैं सेवेंथ क्लास में था तब से लेके, और जब मैं बीटेक, मैं जब, जब मैं बीटेक के लिए तैयारी कर रहा था, लाइक दो हज़ार बारह, ग्यारह, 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 बारह तक, तेरह तक, तो आप विश्वास नहीं करोगे कि मैं सचिन का एकदम हार्डकोर फैन था। सचिन की कोई बुराई कर दे तो मैं आज देख लीजिए कोई रिस्पेक्ट बची नहीं है। कभी फैंटेसी गेम का जो है एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं, कभी पनामा पेपर में नाम आ जाता है, कभी जो है वो पंडोरा बॉक्स में नाम आ जाता है। मामलुक वंश का तीसरा शासक कौन था? 41 का सी, हाँ, इमरान खान भी इसी लिस्ट में है। इमरान खान तो चलो पाकिस्तान के क्या करेंगे उनके बारे में, पाकिस्तानी समझ रहे होंगे <laughs> हम तो इंडिया के लोग, और इमरान खान हमारे कभी फैन रहे भी नहीं है, क्या करें उनका। जी बिल्कुल, कभी किसी के फैन मत बनो, सही है। तो सबने आंसर गलत दे दिया है या सही दिया है? सही दिया है, Iltutmish is the right answer. तो पहले जो है वो कुतुबुद्दीन ऐबक हैं 1206 से लेके 1210 तक। दूसरे जो है इन्हीं के लड़के थे आराम शाह 1210 से लेके 1211 तक, इनको हराकर इल्तुतमिश बने 1211 से लेकर 1236 तक। फिर रुकनुद्दीन फिरोज शाह बने जो कि रजिया सुल्तान के भाई थे। फिर सुल्ताना और रजिया सुल्ताना बनी, फिर मोहम्मद बहराम बने, फिर अलाउद्दीन मसूद बने, फिर नसरुद्दीन मसूद बने, गयासुद्दीन बलबन फिर फाइनली जाके बने। तो ये लोग ज्यादा समय तक रहे नहीं है, है ना। बड़ा जो शासक रहा है वो गयासुद्दीन बलबन रहा है, तो इसलिए इसका नाम लिया जाता है। तो मुजाहिदीन कैकूबाद है और सबसे लास्ट में कैमूर, तो यहीं से जो है खत्म हो जाता है। तो ये टोटल आज की क्लास में लगभग 40 क्वेश्चन थे, बीच में एक दो क्वेश्चन गायब थे। अब अगर इन 40 क्वेश्चन में अगर आपका स्कोर 22 से ज्यादा ज्यादा है, 22 है, 25 है, अब तो तुम बढ़िया कर रहे हो यार, मतलब पेपर बढ़िया करके आओगे तुम। और अगर आपका स्कोर 10-15 से कम है तो तुम्हारी लंका लग सकती है, पढ़ाई लिखाई करना स्टार्ट करो, समझ गए। देखो भाई, अनअकैडमी में के प्लस सब्सक्रिप्शन का फायदा यह है कि आप 7,800 रुपए में 2 साल तक complete theory, complete practice, complete mock test और कंप्लीट गाइडेंस ले सकते हैं एजुकेटर का। कितने भी एजुकेटर, कितने भी बैचेस और कितने भी बार पढ़ सकते हैं, किसी वीडियो कितने भी बार देख सकते हैं। प्राइस कितना है? 7,800 रुपए। 325 रुपए पर मंथ का सब्सक्रिप्शन है, अमाउंट है। और अगर आप इसमें 10% का डिस्काउंट लगाएंगे तो 780 रुपए कम हो जाएंगे और ये बचेगा 7020, ये अमाउंट बच जाएगा। 12 महीने का जो प्राइस है वो 6500 रुपए है। अगर आप इसमें कोड लगाएंगे तो 650 रुपए। कोड क्या लगाना है? ये कोड लगाना है योगेंद्र, ठीक है। रात वाली क्लास आपकी उसी टाइम पर होगी, 10 पीएम पे होगी आज रात की क्लास, 10 पीएम पर आज की क्लास होगी। और चूंकि 7 तारीख से लेकर 10 तारीख तक, 7 तारीख से लेकर 10 तारीख तक अनअकैडमी की छुट्टी है, 7 8 9 10, 4 दिन छुट्टी है। तो यूट्यूब पर आपके रिकॉर्डेड वीडियोस चलेंगे, आप उनको जरूर देखिएगा। अनअकैडमी की कंप्लीट छुट्टी है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि यूट्यूब पे तो नहीं पढ़ा सकता, लेकिन अनअकैडमी के ऐप पर पढ़ाने की कोशिश करूंगा, क्योंकि इसके लिए किसी भी किसी जरूरत नहीं पड़ती, आप खुद लगा सकते हो, खुद पढ़ा सकते हो कभी भी। तो यूट्यूब की क्लास तो आपकी बंद रहेंगी 7 से लेकर 10 तक। क्यों बंद रहेगी? क्योंकि अनअकैडमी की कंप्लीट छुट्टी है। अब बच्चे पूछेंगे कंप्लीट छुट्टी सर काहे है, तो वो भी बता देते हैं। पिछले महीने अनअकैडमी ने अब तक का हाईएस्ट रेवेन्यू दिया है, रिकॉर्ड रेवेन्यू।
तो इसीलिए अनअकैडमी के जो हेड हैं, अनअकैडमी के जो को फाउंडर है, नॉट हेड, को फाउंडर हैं गौरव मुंजाल, उन्होंने जो है वो चार दिन की छुट्टी दी है सारे के सारे एजुकेटर्स को, सारे के सारे स्टाफ को। तो चार दिन जो है आप लोगों को रिकॉर्डेड वीडियो, दो दिन, दो रिकॉर्डेड वीडियो हैं, एक दो आप देखेंगे और आपसे पढ़ेंगे, और रात में दस बजे वाली क्लास में जुड़ना ना भूलें। आज के लिए इतना ही। Thank you all, bye bye all. देखते रहिए और बने रहिए let's crack SSC and railway. Bye bye.